दोस्तो आज की इस वीडियो के अंतर का थमबात करने वाले हैं कि जितनी भी स्मार्टफोन कंपनिया है दोस्तो खास कर चायना वालों के उपर गौर्मेंटर ने नकेल कसने का प्रबंद कर दिया है दोस्तो दोस्तो एक सर्वे के अंदर अभी अभी सामने आया था कि आपका शाओमी, रियल्मी, बन प्लस और इसके अंदर शैमसं का भी नाम सामिल है दोस्तो ये जो कंपनिया है आपके यूजर डाटा को चुराती है दोस्तो देखें दोस्तो हर कंपनी का कहना है कि वो यूजर डाटा थो अप्योग में लेती है क्योंकि उन्हें उनकी service को improvement करना होता है और आप लोगों को अच्छे-च्छे update देने होते हैं दोस्तों लेकिन दोस्तों भई अगर बात करें तो देखें होता क्या है कि ये company आपके phone में कुछ ऐसी applications या कुछ ऐसे app already डाल के base देती है या फिर background में running करवाती रहती है जिनके वारे में या तो आपको पता ही नहीं होता और यदि पता भी होता है तो आप उनको uninstall नहीं कर सकते हैं जब तक कि आप अपने phone को root नहीं करोगे दोस्तों यानि कि यदि आपको उनको use नहीं करना है तो आप ज़्यादा से ज़्यादा उनको disable कर सकते हैं फिर भी ये देखा और पाया गया है कि Facebook जैसे app यदि आपने disable भी कर रख है या फिर Swift की जैसे app है या हर company अपने-पने Samsung पे है MI पे है, Realme Store है इस सब ऐसे app है जिनका हमारी जीवन में कोई उपयोग नहीं होता है दोस्तों यदि हम इनको disable भी करते हैं तो अभी ये लगातार background में work कर रहे होते हैं दोस्तों और जो आपका data है, आपका personal data आप किस नमबर पे बात कर रहे हैं, कितनी देर कर रहे हैं कब आपका phone ओर रहता है, किसको message कर रहे है, क्या message कर रहे है आपका behavior क्या है, क्या चीज़ें आपको पसंद है ये सारा data company के पास भेता रहता है दोस्तों देखें दोस्तों हर company कहती है कि हम data तो लेते हैं और data लेना कोई बुरी बात नहीं अपनी service को improvement करने के लिए लेकिन इस बात की क्या guarantee है दोस्तों कि उसके data का कोई गलत उपयोग नहीं होगा दोस्तों आपकी personal privacy की जो चीज़े हैं उनको company कहीं और नहीं बेचेगी या उसका कोई गलत उपयोग करके आपके जीवन के साथ या आपकी privacy policy के साथ खिलवाड नहीं किया जाएगा दोस्तों देखे दोस्तों आप लोगों को पता होगा कि Chinese लगवक 200 एप जो इंडिया के अंदर बेन कर दी गई थी दोस्तों जिनमें सबसे बड़ा जो नाम था वो TikTok और PUBG था दोस्तों और गॉर्वेंट ने इस्ट्रिक फैसला लेते हुए जासूसी के आरोप में इनके उपर बेन लगा दिया था हाला कि BZMI तो इंडिया के अंदर बापिस आ चुका है दोस्तों लेकिन TikTok का आना नामुम्किन सा नजर आ रहा है उसी तरीके से अब इंडियन गॉर्वेंट ने जो ये जितनी भी रियल मी है, साउ मी है, बन पलस है बीबो है, उपो है इन सभी कंपनियों को एक नोटिस वेजा है और नोटिस वेज कर ये बताया है दोस्तों कि आप जो ये Faltu के एप मुबाइल के अंदर डालते हो आप हमारे यूजर का डाटा इंडिया के अंदर लेकर जा रहे हो तो हमें ये बताईए कि आप अपने यूजर डाटा का करते क्या हो इनको कहां लेके जाते हो इनका क्या-क्या उपियोग करते हो किन-किन लोगों के साथ इसको share करते हो और इस बात की क्या guarantee है कि आप इसका कोई गलत हुपी हो नहीं करोगे दोस्तो तो क्या ये company आप इंडिया के अंदर when हो सकती है दोस्तो आप लोगों को पता होगा दोस्तो Huawei के साथ ऐसा already हो चुका है Google ने अपना सारा project जो Huawei के साथ partnership में था बंद कर दिया था चोरी के आरोप में ही दोस्तो तो यदि by mistake यदि कोई problem इन company के साथ पाई जाती है आप जानते हो सभी ये BSK groups की company आए OPPO, Bebo, Realme, MI तो ये एक ही company sharing orders है लगवग लगवग तो हो सकता है यदि इनमें कोई problem पाई जा सकती है तो government history tools policy के तैद इनको बंद भी कर सकती है दोस्तो अब ये problem खड़ी हो जाती है कि इंडिया में तो हर दूसरे भ्यक्ती के पास हमारे पास एक चाइना का phone है दोस्तो, तो उनको कैसे service मिलेगी इतना वड़ा market recap कैसे होगा उनको fulfill कौन कर पाएगा ये सारे सवाल भी बाते करने के योग है दोस्तो, लेकिन उन सारे सवालों से ज़्यादा महत्पूर्ण है आपकी privacy policy, आपकी private given दोस्तो, जिसके साथ ये companyya हो सकता है, खिलवार कर रही हो कर सकती है और आने वाले समय में आपके user data को बेच कर कोई और भी गलत काम किया जा सकता है दोस्तो तो ये थी आज की knowledge जो की technology से जुड़ी हुई थी दोस्तो इसी तरीके की computer tech और technology की videos आपको लगातार इस channel पर देखने को मिलती है दोस्तो, यदि आपके पन में भी कोई सवाल जवाब है तो आप comment box में लिख सकते हैं अब मुझे दीजिए जब मसकार